नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा और आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं। इस टॉपिक का नाम है रॉलेक्ट एक्ट और एक ही टॉपिक नहीं, यहाँ पे हम तीन टॉपिक को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट रॉलेक्ट एक्ट को डिस्कस करेंगे हम और फिर उसके बाद हम जलियांवाला बाग के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद इसी वीडियो के अंदर हम खिलाफत मूवमेंट को भी स्टडी करेंगे। और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, क्यों? क्योंकि एग्ज़ाम में या तो रॉलेट एक्ट पूछा जाता है, या तो जलियांवाला बाग हत्याकांड पूछा जाता है, या फिर खिलाफत आंदोलन के बारे में पूछा जाता है। तो तीनों में से कोई एक आना कंफर्म रहता है, तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है इसके साथ। तो शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले रॉलेक्ट एक्ट से। रॉलेक्ट एक्ट जैसे ही पता चल रहा है कि एक्ट यानी एक कानून है रॉलेक्ट, वो कानून क्या था उसके बारे में हम समझेंगे इस वीडियो में पहले। तो हुआ क्या, इस कामयाबी से उत्साहित गांधी जी ने उन्नीस सौ उन्नीस में प्रस्तावित रॉलेक्ट एक्ट 1919 के खिलाफ एक राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह आंदोलन चलाने का फैसला लिया। अब किससे ये उत्साहित थे, ये पिछली वीडियो में हमने पढ़ चुका था कि किस तरीके से उन्होंने सत्याग्रह वगैरह चलाए। तो उससे उन जब वो सत्याग्रह चलाने पहुंच रहे थे, आ, सत्याग्रह का आइडिया स्प्रेड कर रहे थे, तो लोग बहुत ही ज़्यादा उन्हें सपोर्ट कर रहे थे। इससे उनको बहुत ही ज़्यादा एक कहते हैं ना मोटिवेशन मिली, बहुत ही ज़्यादा उत्साहित हुए। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम एक राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह चलाते हैं, यानी पूरे देश भर के अंदर हम आ, जो रॉलेक्ट एक्ट था, ये जो कानून है, इसके खिलाफ हम आंदोलन चलाते हैं। तो अब यहाँ पे सवाल उठता है कि गांधी जी ने रॉलेक्ट एक्ट के खिलाफ क्यों सत्याग्रह किया, ऐसा क्या रॉलेक्ट एक्ट में था? तो हुआ क्या कि भारतीय सदस्यों के भारी विरोध के बावजूद इस कानून को इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल ने बहुत ही जल्दबाजी से पारित कर दिया था। तो उस वक्त जो कानून बनाता था, जैसे हमारे देश के अंदर जो कानून बनाती है संसद कानून बनाती है या फिर विधायिका आप कह लो वो कानून बनाती है। तो ऐसे में क्या हुआ, उस वक्त देश के अंदर जो कानून बनाता था वो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल कानून बनाता था। तो इसने एक ऐसा कानून बनाया और जो ये कानून जब बन रहा था तो भारतीय जो लोग हैं वो सदस्य बहुत बुरी तरीके से इसका विरोध कर रहे थे। उनका कहना था कि ऐसा कानून पास होना ही नहीं चाहिए, लेकिन इन्होंने बहुत ही जल्दी जल्दी में इसे जल्दबाजी में इसे पास करवा दिया। हुआ क्या कि इस कानून के जरिए सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने और राजनीतिक कैदियों को दो साल तक बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद रखने का अधिकार मिल गया था। अब देख लो कितनी बुरी चीज है, यानी इस रॉलेक्ट एक्ट के ज़रिए सरकार क्या चलती, यानी ब्रिटेन की सरकार क्या आ, कर पाती कि कोई भी जो राजनीतिक गतिविधियों में जो भी सरकार क्या करती, जो भी राजनीतिक गतिविधियाँ चलती, यानी ऐसी गतिविधियाँ जो ब्रिटिशर्स को अपोज करती, यानी जो उनके शासन को खराब करने की कोशिश करती है, उनके शासन के बारे में बहुत भला बुरा कहती, आंदोलन ऐसे लोग जो उनके शासन को बहुत भला बुरा कहते या उनके खिलाफ आंदोलन चलाते, तो ये एक्ट क्या कर देता था, ये कानून को ये ताकत दे देता था कि ऐसे का ऐसे गतिविधियों को आप रोक सकते हो। और ऐसे में अगर कोई भी राजनीतिक कैदियों को आप पकड़ते हो, मतलब किसी को आप पकड़ लेते हो, आप इसको दोषी पाते हो कि इसने हमारे खिलाफ ऐसे आंदोलन चलाए, ऐसी गतिविधियां की, तो आप उसे जेल में दो साल तक बिना मुकदमा चलाए जेल में रखोगे। यानी आपको पकड़ लिया गया, दो साल के बाद कहीं जाकर आपकी सुनवाई होगी कि हाँ भाई प्रॉब्लम क्या थी तुम्हारी, और दो साल तक क्या होगा, आप जेल में ही बंद रहोगे। तो ऐसे में आप मुझे बताओ, ये कहीं डराने वाला कानून तो नहीं है पूरी तरीके से? कितना दमनकारी कानून है, क्योंकि लोग अपनी आवाज़ उठा ही नहीं पाएंगे इसमें, क्योंकि उनको एक इस चीज़ का डर रहेगा कि अगर कल को हमने अपनी आवाज़ उठा ली तो होगा क्या कि दो साल तक मेरे मेरे को जेल में ही बंद रहना पड़ जाएगा, फिर कहीं जाकर मेरी कुछ सुना सुनवाई वगैरह होगी। तो ये चीज़ उनको बहुत ही बुरी लगती थी और वो डर जाते थे। ऐसे में कोई अपनी आवाज़ ही नहीं उठा पाएगा सरकार के खिलाफ, ब्रिटेन सरकार के खिलाफ। तो महात्मा गांधी ऐसे अन्यायपूर्ण कानूनों के लिए खिलाफ अहिंसक ढंग से नागरिक अवज्ञा चाहते थे। वो चाहते थे कि इस पूरी कानूनों के लिए हम अहिंसक ढंग अहिंसक ढंग से, यानी बिना लड़ाई की, हम ऐसे में इन इनके खिलाफ एक बहुत ही बड़ा आंदोलन चाहते हैं। इससे 6 अप्रैल को हड़ताल से शुरू होना था और इसकी शुरुआत कैसे होती, एक 6 अप्रैल से एक हड़ताल ऑर्गेनाइज किया था कि हम 6 अप्रैल को हड़ताल ऑर्गेनाइज करेंगे ताकि ये कानून बहुत ही गंदा कानून है, इसे वापस लिया जाना चाहिए। तो अभी तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि रॉलेक्ट एक्ट कानून क्या था। इंपीरियल ने पास किया था। इस कानून के अंदर राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने और राजनीतिक जो आ, आ, कैदी थे उनको दो साल तक बिना सुनवाई के जेल में बंद करने का था। तो कितना गंदा कानून तो, तो 6 अप्रैल से एक हड़ताल से शुरू होने वाला था कि ऐसे गंदे कानून को हटाया जाए। तो विभिन्न शहरों में रैली जुलूसों का आयोजन किया, मतलब प्रोटेस्ट वगैरह होने लगे, रैली निकलने लगी कि हटाओ कानून हटाओ कानून, इस तरीके से। रेलवे वर्कशॉप में कामगार हड़ताल पे चले गए, दुकानें बंद हो गई। इस व्यापक जन उभार से चिंतित तथा रेलवे व टेलीग्राफ जैसी संचार सुविधाओं के भंग हो जाने की आशंका से भयभीत अंग्रेजों ने राष्ट्रवादियों पर दमन शुरू कर दिया। अब क्या हुआ कि सारे लोग हड़ताल पे जाने का मतलब क्या है कि सारी चीज़ बंद रहेंगी, जैसे दुकानें बंद हो गई, जितने भी रेलवे के अंदर काम करने वाले वर्कशॉप के मजदूर से लेबर्स थे वो सारे उन लोगों ने छुट्टी कर लिया, वो लोग उस दिन काम पे नहीं गए। पूरे लोग क्या थे, जैसे रेलवे, टेलीग्राफ, जो भी संचार की सुविधाएं थी वो सारे लोग जहाँ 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 काम करते थे वो उन्होंने बंद कर दिया। अब ऐसे क्या हुआ कि जब आपका रेलवे नहीं चलेगा, एक तरीके से कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगा, और कम्युनिकेशन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ब्रिटेन को लगा कि हमारा इससे पूरी तरीके से आ, ये प्रॉब्लम हो जाएगा, हमें बहुत ही ज़्यादा इंटरप्शन होगा, क्योंकि काम वाम चलेगा नहीं तो देश कैसे चीज़ें रन होंगी। अगर हड़ताली होने लग जाएंगे इस तरीके से इतने बड़े पैमाने पे तो देश सही तरीके से रन नहीं हो पाएगा, उनको शासन करने में बहुत प्रॉब्लम होगी। ऐसे में हुआ क्या कि उनको ये डर था कि अगर ऐसे आंदोलन और ज़्यादा बढ़ गए तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे जो राष्ट्रवादियों कहा गया, मतलब जो राष्ट्र के प्रति आवाज़ उठाता है उसे राष्ट्रवादियों कहा कह सकता है, कहा जा सकता है, ठीक है, नेशनलिस्ट। अमृतसर में बहुत सारे स्थानीय नेताओं को हिरासत में ले लिया गया। ऐसे में उनको डर था ब्रिटिश अंग्रेजों को कि आ, कि कहीं ना कहीं ये लोग क्या करेंगे, पूरी चीज़ को इंटरप्ट कर देंगे, ख़राब कर देंगे और शासन व्यवस्था को चलने नहीं देंगे। तो इन्होंने क्या किया कि स्थानीय जो नेता होते हैं ना उनको हिरासत में ले ले। क्यों? क्योंकि अगर नेता ही नहीं रहेगा तो उन्हें लीड कौन करेगा, उन्हें सलाह कौन देगा, उन्हें एडवाइस कौन देगा, उन्हें रास्ता कौन दिखाएगा। तो इन्होंने क्या किया, नेताओं को पकड़ना शुरू कर दिया। गांधी जी के दिल्ली में प्रवेश करने पे पाबंदी लगा दी गई, यानी गांधी जी को दिल्ली आने से रोक दिया गया। हुआ यूं, 10 अप्रैल को पुलिस ने क्या किया, अमृतसर में एक शांतिपूर्ण जुलूस पर गोली चला दी, यानी जुलूस निकाल रहे थे और 10 अप्रैल को क्या हुआ, पुलिस ने उस शांतिपूर्वक जुलूस जुलूस पे पुलिस ने फायरिंग कर दी। इसके बाद लोग बहुत ज़्यादा गुस्से हुए। गुस्से में लोग क्या करते हैं, बैंकों, डाकखानों, रेलवे स्टेशनों पर हमला करने लगे। अब वहाँ पे क्या हुआ, मार्शल लॉ लागू कर दिया गया और जनरल डायल को संभा जनरल डायल ने कमान संभाल ली। अब हुआ क्या, मार्शल लॉ। मार्शल लॉ एक ऐसा कानून होता है जहाँ पर क्या होता है, ये उस जगहों पे लगाया जाता है जहाँ पे दंगे वगैरह ज़्यादा हो जाते हैं, तो वहाँ पर मार्शल लॉ को लगा लिया जाता है। जैसे कहीं आपने सुना भी होगा कभी, क्या पता टीवी वगैरह में, न्यूज़ में कि मार्शल लॉ यहाँ पे लगा दिया गया है। तो मार्शल लॉ लॉ एक ऐसा कानून होता है जहाँ पे कोई भी आप ग्रुप एक्टिविटी नहीं कर सकते, यानी आप आ, ग्रुप में बाहर घूम नहीं सकते, ग्रुप में आप इकट्ठा नहीं हो सकते, आप आ, अब पूरी तरीके से उसे बैन कर दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ऐसा शक रहता है कि ग्रुप में आकर आप मतलब प्लानिंग कर सकते हो, इस माहौल वैसे ही ख़राब हो चुका है इस इलाके का, तुम प्लानिंग करके माहौल और ज़्यादा ख़राब कर सकते हो। तो ऐसे में इंटरनेट वगैरह की उस आसपास के इलाकों की इंटरनेट की सेवाएं वगैरह।
रोक दी जाती है, बंद कर दी जाती है। तो उस वक्त का नहीं, लेकिन अब तो ये सब भी होने लगता है इंटरनेट वगैरह, लेकिन उस वक्त ये हुआ कि मार्शल लॉ को लागू कर दिया गया और इससे क्या हुआ कि आप कोई भी ग्रुप एक्टिविटी नहीं कर सकते, यानी समूह में इकट्ठा नहीं हो सकते। और इसकी कमाल जो कमान है वो किसको संभालेगी? जनरल डायर को, कि भाई यहाँ पे मार्शल लॉ लागू हुआ, इसके जिम्मेदार तुम हो, देखो कि सब चीज़ सही तरीके से हो। अब इसी के साथ होता है जलियांवाला बाग का हत्याकांड। होता क्या है कि तेरह अप्रैल को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। तो एग्जाम में पूछा जाए कब हुआ, तो तेरह अप्रैल को हुआ। उस दिन होता क्या है कि उस दिन अमृतसर में बहुत सारे गांव वाले सालाना बैसाखी मेले में शिरकत करने के लिए जलियांवाला बाग मैदान में जमा हुआ थे। कि अमृतसर में बैसाखी का हर साल त्यौहार मनाया जाता है, तो उस बैसाखी के त्यौहार के लिए आसपास के लोग, गांव के इधर-उधर से लोग आए हुए थे और उस मेले को देखने के लिए, क्योंकि जब कोई जाहिर सी बात है मेला लगता है तो दो लोग दूर-दूर से देखने आते हैं। जैसे आप हो, मैं हूँ, जैसे आप लोगों को देखे होंगे कि कहीं मेला लगता है तो लोग दूर-दूर जाते हैं, कोई कहीं चला जाता है, कोई कहीं चला जाता है, चलो वहाँ पे देख के आते हैं, आप वहाँ पे देख कर आएंगे कि वहाँ पे बहुत अच्छा लगा होगा। तो ऐसे ही बैसाखी का मेला लगा तो, तो आसपास के दूर-दूर से लोग, लोग उस मेले को देखने आते थे। तो काफ़ी लोग तो सरकार द्वारा लागू किए गए दमन कानून का विरोध प्रकट करने के लिए इकट्ठा हुए। अब देखो, और काफ़ी लोग ऐसे थे जो इस तरीके के दमनकारी कानून थे जो इनके साथ हो रहा था, ऐसे कानूनों का विरोध करने के लिए भी कुछ लोग प्रकट हुए थे, वहां पे एकत्रित हुए थे। यह मैदान चारों तरफ से बंद था। शहर के बाहर होने के कारण वहां जुटे लोगों को यह पता नहीं था कि इलाके में मार्शल लॉ लागू किया जा चुका है, क्योंकि वो शहर से बाहर था। और शहर से बाहर होने के साथ साथ एक चीज़ ये भी होती है, जैसा कि मैंने बताया कि जो लोग वहाँ पे शिरकत कर रहे थे उन लोगों को ये नहीं पता था कि यहाँ पे एक्चुअली में कोई मार्शल लॉ लागू वगैरह किया गया है। अब क्या होता है कि भीड़ भाड़ थी, बहुत ज़्यादा लोग आए हुए हैं, सब लोग खुशी से बैसाखी का त्यौहार सेलिब्रेट कर रहे हैं। होता है क्या है, जनरल डायर हथियारबंद सैनिकों के साथ वहां पहुंचा और जाते ही उसने मैदान से बाहर निकलने के सारे रास्तों को बंद कर दिया। जनरल डायर वहां पे पहुंचा और अपने हथियारबंद सैनिकों के साथ वो वहां पर पहुंचा और जितने भी एग्जिट पॉइंट्स थे, मतलब जहां से भी लोग बाहर निकल सकते थे, भाग सकते थे, वहां को उसने पूरी तरीके से बंद कर दिया। यानी चारों तरफ से उसने घेर लिया और जो बैसाखी के त्यौहार जो सेलिब्रेट लोग कर रहे थे वो अंदर उसके अंदर पैक हो चुके थे, कैद हो चुके थे।
इसके बाद उसके सिपाहियों ने भीड़ पर अंधाधुंध गोलियां चला दी। देख लो इतना कितना बेरहमी से इसने काम किया। उसने क्या किया, सिपाहियों को ऑर्डर दिया कि ये जो अंदर लोग हैं इनके ऊपर गोलियां चला दो, ओपन फायर। यानी ओपन फायर का मतलब ये होता है, अंधाधुंध गोलियां चलाने का मतलब ये होता है कि आप ये मत देखो कि आगे कौन है, बच्चा है, लड़की है, लड़का है, बूढ़े हैं, कुछ मत देखो, बस आप गोलियां चलाओ, किसको लग रही है किसको नहीं लग रही ये मैटर नहीं कर रहा, बच्चा है बड़ा है कुछ भी नहीं, केवल गोलियां चलानी है। अब देख लो कि इवन ऐसे सब त्योहारों पे बच्चे और बड़े बूढ़े लोग सब कितना ज़्यादा इकट्ठा होते हैं, तो ऐसे में सैकड़ों लोग मारे गए, बहुत सारे लोग मारे गए। बाद में उसने बताया कि वह सत्याग्रहियों ग्राहियों सत्याग्रहियों के जहन में दहशत और विस्मय का भाव पैदा करके एक नैतिक प्रभाव उत्पन्न करना चाहता था। बाद में पूछा गया उससे, भाई कि तुमने ऐसा क्यों किया, तो बाद में उसने बताया कि ऐसा उसने इस वजह से किया ताकि उनमें एक नैतिक प्रभाव भी दिखाना चाहता था, एक मोरल इफेक्ट भी दिखाना चाहता था कि देख लो अगर आप अंग्रेज सरकार के आप खिलाफ जाओगे, उसका आप कहना नहीं मानोगे तो इसका नतीजा ये हो सकता है, मतलब अपना एक खौफ जमाना चाहता था। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड तो यहाँ पर इस तरीके से हुआ। अब इसकी खबरें फैलती हैं। जैसे जैसे जलियांवाले बाग की खबरें फैली, उत्तर भारत में बहुत सारे शहरों में लोग सड़कों पर उतरने लगे, क्योंकि खबर ही बहुत ही भयानक थी। कोई भी इंसान अपना गुस्सा नहीं रोक पाता। वो अपने शहरों में लोग क्या हुआ, सड़कों पर उतरे और अंग्रेजों के खिलाफ विरोध करना शुरू कर दिए। हड़तालें होने लगी, लोग पुलिस से मोर्चा लेने लगे और सरकारी इमारतों पे हमला करने लगे। यानी पुलिस पर मोर्चा लेने का मतलब उनसे लड़ाई करने लगे, उनको मारने पीटने लगे, मतलब आमने सामने हो रहे थे उनके। सरकारी जो भी इमारतें दिखती थी उस पर हमला करने लगते। सरकार ने इन कार्रवाइयों को निर्ममता से कुचलने का रास्ता अपनाया। कोई दूसरी सरकार होती तो उनको समझाने की, मामले को ठंडा करने की कोशिश करती, लेकिन इस इन्हों इन लोगों ने क्या किया कि इस मामले को उन्होंने कुचलने की कोशिश किया, मतलब उन्होंने एक प्यार भरा रास्ता नहीं अपनाया, इन्होंने उन पे लाठियां चलाई, उन्हें तरह तरीके से परेशान करने की कोशिश की। जैसे कि सरकार लोगों को अपमानित और आतंकित करना चाहती थी, उन्हें बहुत ही तरीके से आ, बहुत ही गिल्टी फील करवाना चाहती थी उन्हें, और उन्हें एक डरा कर रखना चाहती थी। सत्याग्रहियों को जमीन पर नाक रगड़ने के लिए कहा गया। तो देख लो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो कि आ, यहाँ पे इमेज भी दिया गया है, जनरल डायर के हुक्म से सिपाहियों लोगों को घिसट कर चलने के लिए मजबूर कर रहे हैं, यानी इनसे घिसट, जैसे एक बच्चा ना क्रॉल करता है, रेंग के चलता है, ऐसे ही इनको चलवाया जा रहा है। जमीन पर इनके नाक रगड़ने के लिए कहा जा रहा है, सड़क पर घसीट कर चलने और सारे साहिबों को सलाम करने के लिए मजबूर किया गया कि आप ज़मीन पर रेंग के चलो, आप अपने नाक रगड़ो और जितने भी बड़े साहेब हैं उनको आप सलाम करो। तो एक तरीके से उनके मन में एक आ, कहते हैं ना, उनके अपमानित बहुत बुरी तरीके से करना चाहते थे, तो उनको ये डराना चाहते थे कि हमसे पंगा मत लेना। लोगों को कोड़े मारे गए, देख लो कितनी बुरी सिचुएशन है, लोगों को कोड़े मारे गए और गांव जो कि गुजरवाल पंजाब पर बम बरसाए गए। तो ये गांव था जहां पर क्या है, बम भी बरसाए गए। हिंसा फैलने, फैलते देख महात्मा गांधी ने आंदोलन वापस ले लिया। फिर हिंसा फैला तो गांधी जी का एक आइडिया था कि हमें जो है आंदोलन है वो पीसफुली करना है, अहिंसा से करना है, बिना लड़ाई किए करना है। तो उन्होंने सिचुएशन को देखी कि सिचुएशन ख़राब हो रही है, बद से बदतर होती जा रही है, तो उन्होंने सत्याग्रह को वापस ले लिया। यानी रॉलेक्ट एक्ट का जो उन्होंने सत्याग्रह चलाया था उसको उन्होंने वापस ले लिया। अब आगे क्या आता है, भले ही रॉलेट सत्याग्रह एक बहुत बड़ा आंदोलन था, लेकिन अभी भी वह मुख्य रूप से शहरों और कस्बों तक ही सीमित था। रॉलेट जो सत्याग्रह था एक बहुत बड़ा आंदोलन था, नो डाउट, लेकिन उसकी कमी थी कि वो केवल शहरों और जो कस्बों हैं वहीं तक सीमित था। महात्मा गांधी पूरे भारत में और भी ज़्यादा जनाधार वाला आंदोलन खड़ा करना चाहते। वो चाहते थे कि एक ऐसा आंदोलन हो, एक ऐसी आंदोलन की आंधी चले कि सारे ब्रिटिशर्स अंग्रेज उड़कर यहाँ से अपने देश वापस लौट जाएं, उड़कर चले जाएं। और ऐसे में उन्होंने क्या किया, लेकिन उनका मानना था कि हिंदू मुसलमानों को एक दूसरे के नज़दीक लाए बिना ऐसा आंदोलन नहीं चलाया जा सकता। और उनका पूरी तरीके से मानना था जब तक कि हिंदू और मुस्लिम एक साथ नहीं आएंगे तब तक इस आंदोलन को अच्छे से नहीं रन किया जा सकता, एक बड़ी आंधी क्रिएट नहीं की जा सकती, क्योंकि उस वक्त पॉपुलेशन हिंदू और मुस्लिम की ही बहुत ज़्यादा थी, और भी लोगों की ज़्यादा थी, लेकिन हिंदू मुस्लिम की पॉपुलेशन ज़्यादा थी। उन्हें लगता था कि खिलाफत का मुद्दा उठाकर वह दोनों समुदायों को नज़दीक ला सकते हैं। तो यहाँ पर अब बात होती है हमारी खिलाफत की। खिलाफत आंदोलन क्या है, यहाँ से आप एग्जाम में पूछे तो यहाँ से आप शुरू कर सकते हो, यहाँ से पहले से। पहले विश्व युद्ध में ऑटोमन टर्की की हार हो चुकी थी, ऑटोमन जो टर्की था उसकी हार हो गई। इस आशय से अफवाहें फैली हुई कि इस इस्लामिक विश्व में आध्यात्मिक नेता जो कि खलीफा जिसे कहा जाता है, ऑटोमन सम्राट पर एक बहुत सख्त संधि थोपी जाएगी। तो ऑटोमन टर्की की हार हो जाती है। तो ऑटोमन टर्की का जो आध्यात्मिक नेता है उसे खलीफा कहा जाता। तो ये कहा जाता था कि जो खलीफा है या उसके स्टेट के ऊपर, ऑटोमन टर्की के ऊपर एक बहुत ही बड़ा संधि थोपी जाएगी। अब इस संधि के बारे में थोड़ा हम समझते हैं। होता यूं है कि आपकी कंट्रीज़ की वॉर होती है, एक इस कंट्री की वॉर हुई और एक बी कंट्री की वॉर हुई, ए और बी की वॉर हुआ। अगर ए जीतता है तो ये कहता है कि वॉर इसी की वजह से हुआ है और इसी की वजह से इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है, तो सारी भरपाई अब ये करेगा। ऐसे में इस पे संधि थोप दी जाती है कि तुम्हारा व्यापार का, तुम्हारे अंदर के जो भी रिसोर्सेस वगैरह होंगे अब उसका हम यूज़ करेंगे क्योंकि हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है तुम्हारी वजह से। मान लेते हैं अगर बी जीतता है तो बी भी यही संधि इस पे थोप देता है कि तुम्हारी वजह से वॉर हुआ है और तुम्हारी वजह से इतने ज़्यादा लोग मारे गए हैं, अब इसकी भरपाई तुम करो। तो भरपाई करने के लिए उन देशों पे वो कब्जा कर लेता है, उनके संसाधनों का उपयोग वो अपने देश के लिए करने लगता है, अपने लिए करने लगता है। तो यही इनको भी डर था, हार हो चुकी थी तो इनको लगा कि इनके ऊपर एक बहुत ही सख्त संधि थोपी जाएगी, इनको कर्ज बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा, इनके रिसोर्सेस ले लिए जाएंगे। इसी तरीके से खलीफा की तत्कालिक शक्तियों की रक्षा के लिए 1919 में बंबई में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया। तो खिलाफत जो है, खलीफा की रक्षा करने के लिए, उनको प्रोटेक्शन के लिए हमारे देश के अंदर 1919 में बंबई में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया। बेसिकली खिलाफत समिति क्या करता, विरोध करने की कोशिश करता, भारत से वो आवाज उठाने की कोशिश करता कि इस तरीके की चीजें ना की जाए। क्योंकि देखो एकता में बल आपने सुना होगा कि जैसे भारत आवाज उठाए, ऐसे बहुत सारे देश अगर इस्लामिक देश अगर इस तरीके से आवाज उठाने लग जाएंगे तो क्या होगा, इस, इससे ये होगा कि वो अगर इस पे संधि थोपी भी जा, जाने वाली होगी तो वो संधि रुक जाएगी, क्योंकि प्रेशर रहेगा कि देश, बहुत सारे जो देश हैं और वहाँ पे जो रहने वाले मुस्लिम्स हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं, तो ऐसे में उनको थोड़ा डर भी लगेगा। तो ऐसा उनका कहना था। समिति का गठन कर लिया गया ताकि यहाँ से भी आवाज उठाई जा सके। अब मोहम्मद अली और शौकत अली बंधुओं के साथ साथ कई युवा मुस्लिम नेताओं ने इस मुद्दे पर संयुक्त कार्रवाई की संभावना तलाशने के लिए महात्मा गांधी से चर्चा शुरू कर दी थी। और इन्होंने फिर क्या कर ली, दो भाई आते हैं मोहम्मद अली और शौकत अली, इन दोनों ने क्या किया कि गांधी जी से बात की कि देखो गांधी जी ऐसा करो कि अगर इंडिया में अगर आप आवाज़ उठाएं तो हमारा भी भला हो जाएगा, आपका भी भला हो जाएगा। कैसे भला होगा? सितंबर 1920 में कांग्रेस के कलका कलकत्ता अधिवेशन में महात्मा गांधी ने भी दूसरे नेताओं को इस बात पर राजी कर लिया कि खिलाफत आंदोलन के समर्थन और स्वराज के लिए असहयोग आंदोलन शुरू किया जाना चाहिए। अब जो स्वराज एक टर्म आया है, इसको हम आगे की वीडियो में पढ़ेंगे कि स्वराज का मतलब असहयोग क्यों, इसमें ही हम पढ़ लेंगे कि स्वराज का मतलब क्या होता है। तो अभी केवल आप स्वराज समझ ही लो कि स्वराज क्या होता है, बस वर्ड समझ लो, नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से डिस्कस ही कर लेंगे।
तो गांधी जी ने ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी समझी। उन्होंने सोचा कि हम खिलाफत, हम हम इनको सपोर्ट करेंगे, ये हमको सपोर्ट करेंगे, हम खिलाफत में इन मुस्लिम्स को सपोर्ट करेंगे और जब हम अपना स्वराज असहयोग आंदोलन शुरू करेंगे स्वराज के लिए तो ऐसे में ये मुस्लिम्स हमें सपोर्ट करेंगे। तो दोनों लोग मिलकर अगर सपोर्ट करेंगे तो एक बहुत ही एक अच्छा, एक बहुत ही बड़ा आंदोलन क्रिएट हो जाएगा, उनके लिए भी हो जाएगा और हमारे लिए भी, तो दोनों का बेनिफिट हो जाएगा। तो गांधी जी गांधी जी ने ये सोचते हुए कलकत्ता अधिवेशन जो कि 1920 में हुआ, इस बात को मान लिया गया कि असहयोग आंदोलन भी चलेगा, साथ ही साथ उसके एक और आंदोलन आंदोलन चलेगा, वो चलेगा खिलाफत आंदोलन। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी। वीडियो कैसे लगी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिए, उसका मैं वेट करूँगा। और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।